Good morning class again, I am your Hindi teacher, today I will teach you Hindi Students, आज मैं आपको subject Hindi, second पढ़ाऊंगी Hindi व्याकरण बच्चों, page number 41 निकालिए बिटा, आज आपका chapter 7 स्टार्ट होगा, नाम की जगह चैप्टर 7 नाम की जगह, बच्चों लेक्चर 1 देखिए इन वाक्यों को पढ़वू, अनू, एक लड़की है बिटा, इस चित्र में देखिए, ये अनू है, और ये एक लड़की है अनू, 6 साल की है, बच्चों, अनू, कितने साल की है, 6 साल की है अनू, के पास एक गुड़िया है, देखिए, चित्र में बच्चों, ये अनू है, और इसके पास ये गुड़िया है, है ना? अनू की बेहन रिया है, ये देखिए, ये कौन है, रिया, ये अनू की बेहन है हम इन वाक्यों को ऐसे लिख सकते हैं अनू एक लड़की है, वह 6 साल की है, उसके पास एक गुड़िया है, उसकी बेहन रिया है, है ना वच्चों? यहाँ अनू की जगा वह उसके उसकी शब्द आए है, लिखते या बोलते समय हम बार-बार किसी का नाम नहीं लेते नाम की जगा दूसरे शब्दों का प्रयोग करते हैं बेटा, नाम की जगा दूसरे शब्दों का प्रयोग किया जाता है ना, यह तो आप लोगों को पता होगा पढ़ो, समझो और जानो बच्चों, लेक्चर वन कम्प्रीट हॉम बग में आप इसको दुबारा पढ़िएगा जो मैंने आपको पढ़ाया ओके, थैंक यू क्लास